परिचे, मान लें कि राहुल के पास पिज्जा है, उसे इस पिज्जा में से कुछ भाग अपनी बहनों रीमा और नीमा को भी दे रहा है, उसे पिज्जा का एक तिहाई रीमा को और इतना ही नीमा को देना है, तो राहुल के पास कितना बचेगा? आईए गड़ना करके सीखें कि राहुल के पास कितना पिज़ा बचेगा उद्देशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे समान और आसमान भिन्नों की पहचान करना दिये गए भिन्नों का योग वा व्यफकलन करना समान और आसमान भिन्न समान बचेगा हैं समान हर वाले भिन्न जैसे कि 4 बटे 8, 6 बटे 8, 7 बटे 8, 1 बटे 8 समान भिन्न कहलाते हैं आसमान भर वाले भिन्न जैसे की एक बटे चार, तीन बटे पांच, साथ बटे आठ, नौ बटे ग्यारा आसमान भिन्न कहलाते हैं आईए अब हम पूर्व में पूछे गए प्रश्न को देखें हम कह सकते हैं कि उनमें से प्रतेक, राहुल, रीमा और नेमा को पिज़ा का एक तिहाई भाग मिला ध्यान दें कि यह भी एक समान भिन्नों का उधारन है भिन्नों की तुल्ना, समान भिन्नों में बड़े अंश वाले भिन्न, छोटे अंश वाले भिन्न से बड़े होते हैं समान अंश वाले आसमान भिन्नों में बड़े हर वाले भिन्न, छोटे हर वाले भिन्न से छोटे होते हैं विधी एक, विभिन अंशों वाहरों वाले आसमान भिन्नों की तुल्ना करने की दो विधिया हैं पहली विधी में माना A बटे B और B बटे C दो भिन्न हैं जहां B और D शून्ने नहीं हैं दोनों की तुल्ना करने के लिए हम A, D और B, C का गुणन फल ग्याद करते हैं यदि A गुणा D बड़ा है, B गुणा C से, तो A बटे B बड़ा है, C बटे D से यदि A गुणे D छोटा है, B गुणे C से, तो A बटे B छोटा है, C बटे D से यदि A गुणे D बड़ाबर है, B गुणे C के, तो A बटे B बड़ाबर है, C बटे D के विधी दो, दूसरी विधी में हम भिन्न का हर बदल देते हैं, लेकिन इसका मान नहीं बदलता है इस उधारन में, 4 बटे 5 और 3 बटे 4 के तुल्ले और 20 हर वाले भिन्न, 16 बटे 20 और 15 बटे 20 हैं समान भिन्नों को जोड़ना या घटाना छात्रो, दो या अधिक समान भिन्नों का योग, दो चरणों में ग्यात किया जाता है पहला हम अंशों को जोडते हैं और दूसरा हम हर को उभए निष्ठ लेते हैं और अन्तताह भिन्न को दोनों परिणामों के अनुसार लिखते हैं दो समान भिन्नों का अंतर ग्यात करने के लिए हम बड़े अंश में से छोटे अंश को घटाते हैं फिर हर को उभए निष्ठ लेते हैं उसके बाद भिन्न को दोनों परिणामों के अनुसार लिखते हैं आसमान भिन्नों को जोड़ना या घटाना हमने समान भिन्नों का जोड़ना वा घटाना सीखा उन आसमान भिन्नों को जोड़ना भी कोई कठिन कारे नहीं है जिन भिन्नों के हर समान ना हो जब हमें इन भिन्नों को जोड़ना या घटाना हो तब सबसे पहले हम भिन्नों के हर समान करते हुए उनके तुल्ले भिन ग्याद करेंगे और उसके बाद उन्हें जोड़ेंगे या घटाएंगे उदारण के लिए तीन बटे साथ और एक बटे चार दो आसमान भिन्न हैं इनको जोड़ने के लिए सबसे पहले हम इन भिन्नों के हर समान करते हुए उनके तुल्ले भिन ग्याद करेंगे ये बारा बटे अठाएस और साथ बटे अठाएस हैं नोट करें कि अठाएस साथ और चार का लगुत्तम समापवर्त है यानि एल्सियम है एक अन्य उधारन में हम आसमान भिन्न को घटाते हैं सबसे पहले हम भिन्नों तीन बटे चार और एक बटे तीन के समान हर वाले तुल्ले भिन ग्याद करते हैं 4 और 3 का ला सापा यानि LCM 12 है, इसलिए 3 बटे 4 और 1 बटे 3 का उत्तर 5 बटे 12 है. मिश्रित भिन्नों का जोड़ना एवं घटाना मिश्रित भिन्न को या तो एक पून भाग और उचित भिन्न, अथवा पून रूप से एक विशम भिन्न के रूप में लिखा जा सकता है. मिश्रित भिन्न को जोड़ने या घटाने की एक विधी या है, कि पून भागों के लिए अलग संक्रिया करें, और दूसरी विधी ये है, कि मिश्रित भिन्नों को विशम भिन्नों के रूप में लिखें, और फिर उन्हें जोड़ें या घटाएं. सारांश आएए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएं समान हर वाले भिन समान भिन कहलाते हैं समान और आसमान भिन की दो विधियों से तुलना की जा सकती है समान भिन्नों को जोडने के लिए सबसे पहले हम अंशों को जोडते हैं उसके बाद हर को उभै निश्ट लेते हैं और अंतता भिन्न को दोनों परिणामों के अनुसार लिखते हैं आसमान भिन्नों को जोडने के लिए हमें समान हर वाले तुल्ले भिन ग्यात करना पड़ता है मिश्रित भिन्न को जोडने या खटाने के लिए पून भाग और भिन्न वाले भाग के लिए अलग संक्रिया करें दूसरी विधी ये है कि मिश्रित भिन्नों को विशम भिन्नों के रूप में लिखें और फिर उन्हें जोड़ें या घटाएं